नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे स्कारिक्रम बिहार बिहान में सुबह की शुरुवात बहुत खास होती है ये बात हम सब जानते हैं क्योंकि उस वक्त आप खुद को सबसे ज़ादा खुश महसूस करते हैं आपको एक सु्हरा मौका देती है आपने कल जो अधोरे कारे छोड़ दिये थे उसे पुनाह पूरा करने का या फुछ नए योजनाय बनाने का क्योंकि हर एक नई दिन को अपने जीवन के एक नई शुरुवात के तौर पर लिये जाने की कोशिश हमेशा हम सब को करती रहने चाहिए चलिए तो कालक्रम को आगे बढ़ाते हैं और आप तो जानते हैं कि जब भी हम कालक्रम की शुरुवात करते हैं के साथ कुछ ऐसा साजा करने की कोशिश करते हैं जिसकी चाप आपके जीवन पर थोड़ी बहुत तो जरूर आए जिसकी वज़े से आप अपने जीवन में जो लक्षे आपने निरधारिक कर रखे हैं और लक्षेों के प्रती बहुत साकरात्मक रवये के साथ पढ़ें तो आ महात्मा गांधी ने कहा था जब मैं सुर्यास्त और चंद्रमा के सौंदरी की प्रशंसा करता हूँ मिरी आत्मा उसके निर्माता के पूजा के लिए विश्त्रित होड़ती है आज हमारे साथ जो महमान मौझूद है हमारे साथ इस स्टूडियो में मैं आपको बता दू कि वो एक आई एफस ओफिसर हैं जी हाँ पहल पांडे स्वागत करते हैं का हम्मारे कारिक्रव वेहार भिहान में आपका बहुत बहुत स्वागत हैгляд माम हमारे कारिक्रव में जो भी जमडारियां आपको सौपी गई हैं अपने कारे सद्र में। बहुत महदवपूण हैं, क्योंकि जब passport की बात आती है उस वक्त भी बहुत बड़ी जमदारी हो जाती है। क्योंकि बहुत कागजी कारवाई करनी होती है बहुत ही छोटी छोटी बातों पे ध्यान देनी की जरूरत होती है उस वक्त आप प्रोटेक्टर ओफ एमिग्रेंट्स हैं और ICCR यानि cultural exchange, cultures जो है उसको भी बढ़ावा उसको भी विक्सित करने में उसको विस्तारित करने में आपकी बहुत एहम भोमी का हैं लेकित हम सबसे पहले शुरू करना चाहेंगे आपका जो पहला जो सबसे बड़ी जमधारी है वो श्वेत्री है पासपोर्ट अधिकारी पासपोर्ट आ का ने क्यों बढ़ा है लोगों के मन में कि बहुत परिशानी होगी बहुत काग्जों की जरूरत होगी बहुत पैसे लग जाएंगे आपशे हैं तो हम आपसे जाना चाहेंगे क्या ये बढ़ांधी सही है यह बस लोग ऐसे ही डर जाते हैं मुझे लगता है कि जो यह भ्रांती है लोगों में यह इस वज़े से है क्योंकि काफी साल पहले बहुत साल पहले हम लोग 20-25 या 30 साल पहले जो पासपोर्ट था वो एक लग्शिरी आइटम माना जाता था काफी कम मात्रा में लोग उसके डर है कि पता नहीं पासपोर्ट कैसे बनेगा मुझे लगता है यह उस वज़े से चलता आ रहा है बट पिछले कुछ सालों में 10-11 सालों से जो सरकार ने चेंजे करें हैं पासपोर्ट आवेदिन के लिए कि वो सिंप्लिफा हो जाए प्रुसेस उसके बाद मुझे लगता है कि आधार काड या जन प्रमान पत्र से भी आसान हो गया है पासपोर्ट बनवाना अब आपको बेसिकली एक पासपोर्ट बनवाने के लिए तीन अगर आपके पास ये तीन चीज़े हैं डेट ऑफ बर्थ के लिए और एड्रेस के लिए तो अधार काड है ही हमारे पास और आपके अगर स्कूल की डिग्री है कॉलेज की डिग्री है तो अगर ये तीन चीज़े है तो आपका पासपोर्ट बिलकुल ही असानी से बन जाए है आजकल जैसे income tax form भरने के time पे सरकार ने इतना उसको easy कर दिया है और pre-filled forms आते हैं वैसा ही passport का भी है तो एक बार जाके खुझ से आपको attempt करना चाहिए कि जब हम लोग online आवेदन भरे passportindia.gov.in हमारी site है उसमें बिलकुल क्लेरली हर चीज आपको explained है हर form available है वहां पर जो आपको चाहिए तो वहां जाके आप आवेदन कर सकते हैं हम बलकुल यह बहुत आसान है लेकिन अगर हम बात करें जैसे पटना में जो passport कार्याले हैं अमोंन कई बार में जब वहां से गुजरती हूं तो मैं देखती हूं कि ब बहुत जादा खलती है उस वक्त यह देख करके लगता है सोचने पर मजबूर हो जाती हो कि जब सरकार ने हर जिले में passport कार्याले बना रखे हैं तो दूर दराज से लोग आते हैं पटना क्या वज़ए है इसके पीछे जैसा कि आपने कहा बिहार में 35 POPS के है डिपार्टमे लोगों के मन में एक तो ये रहता है कि जब हम पटना आएंगे तो हमारा काम असानी से हो जाएगा जल्दी हो जाएगा क्योंकि पटना का कार्याले सबसे बड़ा है और जो आपने भीर देखी वो इसलिए है क्योंकि पटना कार्याले में हम लोग लगबग 2,000 के आसपास क्योंकि उनके मन में होता है कि पटना से जल्दी बिल जाएगा हमें पासपोर्ट, तो वो क्या करते हैं कि जो उनका time slot होता है, appointment के हिसाब से वो वैसे नहीं आते, वो सुवे सुवे आके 9 बजे आके बैठ जाएंगे, whereas हमारा 15-15 minute का slot होता है, तो जो आपका appointment slot है, अब उससे पहले आई है, उससे पहले 10 minute पहले अगर आप पहुंचेंगे, तब भी आपको उसी क्रम से बुलाया जाएगा, बट लोगों के मन में यह होता है कि शायद और इकठे हाते हैं लोग, जैसे एक गाउं से अपलाए करा, 10-15 लोगों ने, तो वो इकठे गाडी करकर पटना आ जाएंगे और उनका slot supposing अलग-अलग है, तो वो सुबह ही से आके वहाँ पर, unfortunately वहाँ पर बैठे रहते हैं, कई बार लोगों को यह भी कहते सुना है कि उनके जिले में जो कार्याले है, वो उनकी उतनी जादा सहायते या उनकी जादा मदद या जो प्रक्रिया है उसको आस फाइल वो वहाँ पर submit करते हैं, तो वो physically पटना आती है, तो जो डाक के माधियम से वो पटना आती है, तो उसकी वज़े से वो 3-4 दिन extra लग जाते हैं, क्योंकि जब वो जिले से post होगी, फिर यहाँ आके उनमें फिर काम होता है, जब वो PS के पटना आते हैं, तो उनकी फ passport बहुत ज़्यादा जल्दी चाहिए होता है, बट वो ततकाल category में नहीं जाते हैं, वो नॉर्मल ही apply करते हैं, क्योंकि ततकाल की fees ज़्यादा होती है, तो वो उस चकर में पटना ज़्यादा आना प्रेफर करते हैं, अगर आपके पास समय है, अगर आपके पास एक महीने क आप समय लेकर चल रहे हैं, अपने ट्रावल से पहले, तो आप easily P.O.P.S.K. से apply कर सकते हैं, माम यह तो हो गया, अचलिए जिला बता दी आपनी कि मतलब समय क्या भाव में या बहुत जल्दबाजी में लोग इस तरीके से करते हैं, और जानकारी भी बहुत जादा नहीं हो कुछ एहम जानकारी हम आप से जानना जाहेंगे, कि क्या कुछ एहम पॉइंस हैं, जिनका ध्यान रखना है जब हम पासपोर्ट के लिए apply कर रहे होते हैं, जब हम appointments के लिए जा रहे होते हैं, फिसिकली, देखिए सबसे पहली बात जो मुझे यहां experience हुआ है, कि आप कृप और साथ में आपकी बहुत जादा personal information उसमें होती है, आपके father का नाम क्या है, आपकी mother का नाम क्या है, आप कितना पड़े लिखे हैं, आप government servant है या नहीं है, आप self-employed है या नहीं, तो कई बार जो हमारे agent होते हैं, उनको जानकारी का भाव होता है, वो कई बार आपसे correct questions न आती है, passport बनाने में, वो agent ने कुछ गलत form भर दिया होता है, या उन्होंने गलत जानकारी दी होती है, applicant को, तो वो उस चकर में आती है, तो अगर आप अपना खुद भर सकते हैं, तो बेरी बहुत जादा अपील रहती है लोगों से कि अपना form खुद भरिये, रही बात उन लोगों की जो कम पड़े लिखे हैं, तो बिहार सरकार के जो वसुधा केंद्र है, हर एक जिले में है, वो मात्र सौ रुपे लेके आपका passport application form भरते हैं, तो रादर देन आप किसी agent के पास जाएए, किसी cyber cafe के owner के पास जाएए, कि हमारा form भर दीजे, इससे अच्छा आपका email id जो है, और आपका phone number जो है, वो है, online application के लिए username और password, तो जो cyber cafe वाला होता है, वो अपने credentials use करता है, कभी वो बंध हो जाता है, कभी वो shift हो जाता है, कभी वो भूल जाता है, cyber cafe वाला, तो आप passport application के जिम्मेदारी, अगर आप खुद के उपर लेंगे, तो आपके लिए जादा आसानी रहेगी, तो ये जो सरकार और जो जनता के बीच में जो लोगों की entry हो जाती है, इसकी वज़े से मुझे लगता है कि complex हो जा रहा है, जबकि बहुत आसान है, आप portal पर जाहिए, form भर ये, आपको online, आपको mobile पर आजाएगा message कि आपका appointment is date को है, आप ज आपने अगर form भरा होगा कभी तो आपको उसमें पता चल जाएगा कि reporting time और appointment time भी एकदम clearly दिया होता है, 15 minute पहले आईए, और आप जब वहां जाएं, हमारा काफी सारी सहूलियत हुई है, जैसे हमारा Digi Locker के documents हैं, आप वहां पर verify करकर लेकर, Digi Locker में अपने documents upload करके लेकर जा सकते हैं, आप अपने original documents carry करिए, क्योंकि हमें basically वही verify करने होते हैं, कई बार लोग photocopy ले आते हैं, या कुछ ऐसे ले आते हैं, तो carry your original documents, again 3 documents ही, 3 type के documents आपको चाहिए, date of birth का proof, address का proof, और आपका educational, पस ये 3 तरह के documents आप लेकर जाहिए, वहां पर original, and within half an hour आपका पूर प्रसेस, जो fingerprinting है, photograph है, verification of documents है, और granting of passport easily हो जाता है, अचले ये तो normal passport की बात आपने कहीए, लेकिन जब ततकाल की बात आती है, तो वैसे में जो emergency में travel करना होता है, जिनको या उनके पास passport नहीं लेकिन emergency आ गई है, तो उनको चाहिए होता है, या फिर जिनकी job हो गई है चा जाता है, लेकिन ततकाल के नाम से, एक तो passport बनवाने के नाम से ही, थोड़ा सा उनके मन में hesitation, जब ततकाल की बात आती है, तो और ज़्यादा हो hesitate करते है, ततकाल passport भी बनवाना बहुत easy है, सबसे पहली बात, बिहार में ततकाल passport के applications जो है, वो सिर्फ हम पतना में अक्सेप नहीं करते, तो सब पतना में आगे, और आपको जैसे normal application के लिए minimum two ID proofs लगते हैं आपके, वैसे अगर आप ततकाल के लिए apply करते हैं, तो आपको तीन ID proofs देने होगे, तो जैसे कि अगर आपका आधार हो गया, आपका pancard हो गया, और आप अपना driving license ले आए, और उन में सब से जाधा दिक्कत जो ततकाल processing में हमारे लिए होती है, कि हम लोग जो है, हम अपने हर एक document जो है ना, उनको एक जैसा नहीं बनाते, मतलब किसी में father's name कुछ और हो जाएगा, spelling अलग हो जाएगी, अगर आपका supposing Kamal Kishore Singh है आपके father गनाब, तो किसी में Kamal Kishore होगा, किसी मे Kishore Singh हो जाएगा, तो हमारे documents अगर तीनों matching है, तीन ID proof जो आप submit कर रहे हैं, तो आप ततकाल के लिए भी apply कर सकते हैं, तो basically ततकाल में तीन ID proofs लगते हैं, तो basically passport बनवाने में जाधा परिशानी नहीं है, परिशानी इस चीज में आती है कि आपके पास जो proofs हैं, उसमें सा से जाधा दिक्कत और difficulty की बात आती है, date of birth की, बेरे पास कुछ-कुछ cases ऐसे भी आए हैं, अभी हाली की बात है कल की, जहां पर applicant ने चार birth certificates, अलग-अलग date of birth के, अलग-अलग date of issue से हमारे office में submit कर दिये, तो क्योंकि अलग-अलग उन्होंने तीन चार passport बनवाए हैं, उसम सब, और आप क्योंकि सब कुछ computerized हो गया है, अब online हो गया है, तो हमारे पास वो सारा data, सब कुछ available रहता है, तो in cases में process करने में हमें इतनी दिक्कत आती है, इससे अच्छा आप एक अधार card और आपके जो educational qualification है, अगर उसमें आपकी date of birth, जैसे 10th के certificate में date of birth और आपकी अगर supposing आधार card में आपके father का नम सेयद रशीद है, तो वहाँ पर मुहम्मद सेयद रशीद हो जाएगा, और हमारे लिए ये लोग दो अलग-अलग हो जाएगा, because passport एक बहुत जादा important document है, क्योंकि उसके जर्ये लोग बाहर जाते हैं, तो हम लोग एक तरह से ये guarantee देते है, कि ये Indian citizen है, हमने इनकी जाच करी है, और ये आपकी country में आप इन्हें allow कर सकते है, क्योंकि हम इनको बाहर भेजने के लिए वो document है, so we have to be very careful, बिलकुल, और ये सरकार की जिम्मेदारी है कि आप अपनी जनता की सुरक्षा सुनिश्चत करे देश में भी और देश के बाह है, यहाँ जब embassy की बात आ रही है, आप protected of immigrants भी है, हर साल कितनी तादात में लोग भारत से बाहर काम करने जाते हैं, चाहे वो किसी भी पद पर क्यों ना जाए, किसी भी company में क्यों ना जाए, अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में भी, जैसे आपने कहा कि जिलों से, दूर दूर सुदूर जिले है, वहाँ से कई बात, सेक्ड़ो लोग जाते हैं बाहर अपनी रोजी रोठी के लिए, वहाँ पर कई बार ऐसा होता है, हम ने जाना कि हमने देखा है ख़बरों में कि वहाँ गए हैं वो परशानी हैं, फस्द गई हैं, सरकार से गुहार लगा रहे हैं सरकार एक समय के बाद मदद नहीं कर पाती है यह कोशिश भी करती है तो कुछ बाध्यताई होती है सीमा जो है देश अलग है सरकारे अलग है वहां जो भी चीजे हैं उसकी वज़े से परिशान हो जाती मदद नहीं कर पाती है चाह कर भी सरकार मदद नहीं कर पाती है तो किन बातों पर बहुत जादा फोकस करनी की जरूरत है जब हम भारत से बाहर दूसरे दिश में काम करने जा रहा हैं तो इसके लेज़ गाँ बाहर विदेश में नौकरी करने जा रहा है तो एक basic चीज है हमारी पासपोर्ट होते हैं हो दो कैटिगरी के होते हैंW E-C-N-R, Emigration Clearance Required and E-C-N-R, Emigration Clearance Not Required. तो अगर आप 10-Wी से जादा पड़े लिखे हैं, तो आपको E-C-N-R passport मिलता है. और अगर आप उससे कम पड़े लिखे हैं, तो आपको E-C-R passport मिलता है. तो आपको Protector of Emigrants का आर्याले से Emigration Clearance लेना पड़ता है. तो एक तो अगर आपके पास E-C-R passport है और आप बाहर नौकरी करने के लिए जा रहे हैं, तो आप Emigration Clearance बिल्कुल लीजिए. और Emigration Clearance लेने में हम लोग आपके सारे documents चेक करते हैं, कि आपने जिस आप company में काम करने जा रहे हैं, वो है या नहीं, आपको जो वो salary दे रही है, वो है या नहीं, जो claim कर रहे हैं आपको काम के, आपको painter की तरह रखेंगे, वहाँ पर laborer की तरह रखेंगे, वो company वो काम offer क कर भी रही है या नहीं, तो वहाँ जाके, क्योंकि अक्सर वहाँ जाके, लोगों की जो basic complaint होती है, कि हमें बोला तो था कि हम लोग welder बनेंगे यहाँ पर आकर, और हमें यहाँ यहाँ पर आकर, मजदूरी का काम करवाया जा रहा है, तो अगर आप ECR passport holder है, तो आप immigration clearance, मतल से बाहर जाए, क्योंकि यहाँ पर tendency यह है कि कोई भी गाउं का दोस्त है आपका, वो विदेश में तीन साल होकर आया, फिर वो वापस आ जाता है, और फिर वो एक अपना recruiting agent बन जाता है, कि मैं तुम्हें बाहर भेज दूँगा, उसको ना नियम की जानकारी होती है, ना उ इसके कहने पर आपको कोई भी समस्या हुई, कोई भी दिक्कत हुई, तो जो यह agent है, वो वापस आपको नहीं ला सकते है, क्योंकि यह मतलब इनके पास कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक फोन करके कि हाम मैंने नौकरी फिक्स कर दी और यहाँ से थोड़े बहुत पैसे इन लो वापस ला सकते है, हमारे सरकार के इंटरवेंशन के साथ, और तीसरी चीज़ जो हमारी ध्यान रखने होती है, कि आप अगर विदेश में नौकरी करने जा रहे हैं, तो टूरिस्ट वीजा पर मत जाएए, टूरिस्ट या विजट वीजा पर बिलकुल नहीं जाएए, वहा जाके जो आपकी कंपनी है, वो आप से एक्स्ट्रा पैसे लेती है, कि वो एम्प्लाइमेंट में कनवर्ट कर देगी, मेरे पास इतने सारे केसे थे, मलेशिया के, अराउंड दोसो धाइसो लोग हैं, बिहार से, जो पिछले तीन और पांच साल से वही पर फसे हुए है, क् क्योंकि वो विजट वीजा पे गए थे, उनका वीजा खतम हो गया, एम्प्लाइमेंट वीजा में कनवर्ट नहीं हुआ, तो अभी जो है, वो कंपनी के अंदर ही रहते हैं, क्योंकि वो बाहर निकले के तो फो फस जाएंगे, तो ये तीन चीजों का आपको ध्यान रखना है, कि रिजिस्टर रिकूटिंग एजिंट के माध्यम से जाना है, और एम्प्लाइमेंट वीजा पर ही भाहर जाना है, वोकिंग वीजा हो ये हम टोर्स्ट वीजा लेकर के हम बहार चलेगे, हम काम करना हमने शूरू कर दिया, विदेश जाकर के, पहली जिम्दारी क्या हो होनी चाहिए और पहला क्या काम होना चाहिए हमारा हमारी सेफ्टी इंसौर करने के लिए, सबसे पहले जो अपने पास कौपी रखिये, किसी ओर लाइन मीडियम में रखिये और जो आप के यहां पर लोग है, फैमिली है, उनके पास जरूर आप उनको दीजे, क्योंकि उसी से जब अगर कुछ भी अगर आपको वहां पर पर परिशानी होती है दिक्कत होती है तो आपकी फैमिली को यहां पर इनफॉर्म करने में असानी होती है तो प्लीज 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 इन सब चीजों की एक कॉपी आप अपने पास रखिए एक ओनलाइन मीडियम में रखि जब आप विदेश पहुचते हैं तो प्लीज जो सेकिंड स्टेप है हमारा वो एमबैसी या हमारा जो दूतावास है वहां जाके आप अपने आपको रिजिस्टर जरूर करवा लीजे कि हम यहां पर आए हैं हम लॉंग टर्म यहां पर स्टे करने वाले हैं चाहे आप इंप् भारत का नागरिक यहां पर है और अगर आगे आपको कोई भी समस्य आती है कोई भी दिक्कत आती है तो हम हमें आपको ढूंडने में आपकी मदद करने में हमेशा असाली रहेगी तो यह दो चीजे जो हैं वो ध्यान में रखना है चाहिए हम बात कर रहे थे कि कई बार पर की पहले मेंबर्स को नहीं पता चलता हैं, जो व्यक्ती बाहर काम कर रहा होता है वो क्या करें, उस कंडिशन पहले है कि आपको दूतावास जाना चाहिए, जैसा कि मैंने पहले भी काहा था कि अगर आपके पासपोर्ट की कॉपी है, तो बहुत जादा सहूलियत हो जाती है दूतावास को आपके help करने में, क्योंकि हमारे पासपोर्ट का नंबर होता है, हम जांच कर सकते हैं कि ये सच मुझ भारत भारतिय नागरिक है या नहीं, अगर उतके पास आपके पास कोई भी कागज नहीं है, तो at least कई बार हमारे situation में ये आता है कि जो आपका employer है बाहर वही आपका पासपोर्ट रख लेते हैं, तो आपके पास वैसा नहीं होता है, बट इस वज़े से आप एक फोटो कॉपी, आजकल तो सब के पास स्मार्ट फोन है, फोन में एक फोटो खीच कर रख लीजे अपने पासपोर्ट की, ताकि आपके पास पासपोर्ट का नंबर आपका पता चल सके, कि आप अपके भारतिय नागरिक हैं या नहीं, और जैसे कि आपने का क्या-क्या मदद होती है, तो हमा आया काम या कोई भी आपके साथ दुर वहवार हुआ, तो हमारे पास वहाँ पर विमेन शेल्टर भी हैं, जहां पर फीमेल को हम लोग रखते हैं, जब तक उनका exit formalities, कि जब तक वह वापस यहां पर नहीं आपाते हैं, तो सबसे important चीज जो है कि आप दूतावास को संपर क और अगर आपके पास supposing कोई भी document नहीं है, आपके पास passport भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, then also आप अपने दूतावास में जाए, उन हमारे पास dedicated sales हैं, especially Gulf countries में, जो सिर्फ इन issues से डील करते हैं, और रही बात यहां पर family members की, तो जो यहां की family members हैं, उनको अगर आप संपर्क नहीं कर पा रहे हैं, अपने प्रिये जनों से जो बाहर हैं, या कुछ भी वो आपको communicate कर रहे हैं, कि आपके साथ कुछ परिशानी हो रही है, तो यहां पर जो नियोजन भवन में हमारा protector of emigrants कार्याले हैं, आप वहां पर संपर्क कर सकते हैं, और जितनी भी आप details दे सकें कि कौन सी company में वो काम कर रहे हैं, उनका local number क्या है, हम कैसे संपर्क कर सकते हैं, तो यह सारी चीज़े हमारे पास भी आकर हमें अप्रोच कर सकते हैं, बलकुल तो यह जम्यदारी परिवार के लोगों की भी है, साथी साथ जो वेक्ती बाहर जारा है, उसके भी जम्यदारी ह है कि इतने बड़े धर्ती पर थोड़ा सा ढूना थोड़े सा नमुम्किन तो बलकुल भी नहीं है, ऐसे कई हमने cases देखे हैं, कि सरकार की जो सीमा हैं, उससे बाहर जाकर, मदद करके भारत के नागरिक को वापस लाया गया है, कई cases हुए हैं से, जब ऐसे cases की बात हो रही ह है कि जो बहुत extraordinary case हो, और आपको बहुत ज़्यादा मशकत करनी पड़ी हो, उस व्यक्ति को सही सलामत वापस लाने में या उस व्यक्ति की सहायता करने में, देखे जो सारे cases होते हैं, वो हमारे थोड़े से पेचिदा या complicated होते हैं, क्योंकि ज़्यादा दर लोग जो बाहर जाके फस्ते हैं, देखे बहुत हमारे लिए बहुत असान हो जाता है कि अगर आप हमारे जो चैनल है, जैसे registered recruiting agent है, हाल ही में हमारे case हुआ था, वो registered recruiting agent के माधियम से गए थे, उनको वहाँ पर वो काम से खुश नहीं थे, जो काम वो promise उनको करा गया था, वो वहाँ पर काम है, official communication करा, कि ये आ जाना चाहिए, तो वो 15 दिन के अंदर अंदर वापस आ गए, बट हमारे पास कुछ cases ऐसे भी हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि recruiting agent कहा है, कौन था, एक phone manager से कहा कि जिले में कोई भी आदमी मिलता है, फोन पकड़ के और वो फोन बंद कर देता है, और वो बाहर जाकर फस जाते हैं, कभी कबार उनको fake visa दे देते हैं, तो या तो हमारा यहाँ पर immigration उन्हें रोक लेता है, या वो वहाँ जाकर पकड़े जाते हैं और जेल में चले जाते हैं, तो हमें इस चीज़ में हमें पता ही नहीं चलता कि आपको किस तरह से हम लोग सहूलियत दे, कैसे contact करें, क्योंकि ना आपका agent का number है, आप वहाँ पर भी नहीं है, तो उस case में भारतिये दूतावास और वहाँ की जो police authorities भारतिये दूतावास को contact करती है, कि यह आपका नागरिक है, जो claim कर रहा है कि मैं इंडिया से हूँ, इसके पास कोई कागस नहीं है, यह fake visa प के लिए भी special fund रखे हुए है कि उनको हम लोग ICWF funds कहते हैं, जिसके माधियम से हम लोग उनको वापस भी लाते है, air tickets हम लोग उनके लिए खरीद के उनको यहाँ पर वापस लाया जाता है, और जो भी उनकी वहाँ पर penalty होती है, fake visa लेकर पहुंच जाने की वज़े से, तो यह सब चीजे करा जाते हैं, तो यह एक simple process से भी हम लोग वापस लाते हैं, और यह इतना complicated process होता है, जिसमें यह सारी चीजे establish करने में कम से कम हमें 4-5 महीने लग जाते हैं, तो इस वज़े से हमारे लिए बहुत ज़्यादा important है, कि आप अपने परिवार वालों को यहाँ पर बता कर जाएं, कि यहाँ का agent का नाम, नमबर और उसका पता दे कर जाएं, वहाँ पर अगर आप कई बार होता है कि विदेश से ही phone आ जाता है, एक हमारा पतना का case था, वो दुबाई का cell phone लेके वो पतना से ही सब का recruitment कर रहे थे, मतला वो थे पतना में और दुबाई के cell phone से लेके कि आप मुझे पैसे दे दीजिये, और मैं दुबाई से बोल रहा हूं, मेरा ये company card है, वो वहाँ दुबाई में ex-employee थे, और उन्होंने कम से कम 20-25 लाग के ठगी करी थी, और थे वो पतना में ही, तो फिर फाइनली हमें ये सारी चीज़े ढूनने में, कि वो कह हैं, उनके call logs और पता नहीं किस पॉलिस की जानकारी से हमने ये करा, तो हमेशा अपने agent का number, नाम वहाँ पर आपकी company, आप कौन सी company में नौकरी करने जा रहे हैं, वो अपने परिवार जनों को जरूर बता गी है, अपने वीजा में चेक करिए कि वीजा में जो company का नाम है, वो उसी company में आप जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़े हैं, बहुत चोटी-चोटी चीज़े हैं, जानकारी ही बचाओ है, बिलकुल, जब आप फेक वीजा की बात हो रही है, तो फेक पासपोर्ट भी, कई बार ऐसा होता है कि आप भारत से तो निकल ज पासपोर्ट से आप बाहर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि अब जो सब कुछ हमारा online system हो गया है, तो Bureau of Immigration में, जब आप immigration यहां से कर रहे हैं, तो they scan the passport, तो उसमें वो आप irritably आप पकड़े ही जाएंगे वहां पर, क्योंकि आपके passport details हमारे system में नहीं होगी, यह चीज़े पहले होती थी, वही 25 साल पहले जब आपका handwritten passports होते हैं, आप photo बदल लेते हैं, और यह सब, अब जो है, यह सब कुछ online है, तो यह सारी details एक computer screen में आपके सामने आ तो इस point पर chances बहुत ही जादा कम हैं कि आप fake passport पर travel कर पाएंगे बाहर, because checking हमारा अब online होने की वज़े हैं, बेलकूँ, बेलकूँ हमारे साथ जो महमान मचूद है, ताविशी बहल पांडे जी, उनकी एक और जम्यदारी है, वो ICCR यानि भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिश्वद की regional director है, बिहार जहारखन की, ICCR एक बहुत बड़ी जम्यदारी हो जाती है, क्योंकि आप अपनी संस्कृती, अपनी सभ करेंगे, उतनी ही इज़त, उतना ही गर्व से लोग आपके देश की तरफ देखेंगे, तो बिहार जहार खंट हम सब जानते हैं, कि फोकार्ट्स बहुत खुबसूरती से बसे हुए हर जिले में, हर कस्बे में, किस तरीके से आप इसे लेकर आगे बढ़ रही है, अक्चली में युनिवर्सिटी है, और जार्खन में आयसम धनबाद है, तो वहां पर जितने भी विदेश के छात्र हैं, जो यहां पर पढ़ने आते हैं, तो हम लोगों का जो में अब्जेक्टिव हैं, हम उनको, उनका फैसिलेटेशन है, कि यहां पर आएं, वो अच्छे से रहें, क्योंकि जैसा कि आपने कहा कि cultural exchange जो होता है हमारा, वो बहुत एहम है दो देशों को, देश के लोगों को साथ पे लाने का, appreciate करने का, तो ICCR यह recognize करता है कि अगर यहां पर आकर कोई बच्चा यहां पर college में पढ़ेगा, और यहां पर चार साल रहेगा, तो जितना वो culture appreciate कर पाएगा, भारत को जितना अच्छी तरह से जान पाएगा, वो सिर्फ एक supposing एक dance program देख लिया आपने, आप उसको नहीं उत्तार नहीं जान पाएगे, तो यह जो ICCR का मूल objective है कि यहां पर बच्चे आएं, obviously उन्हें education दे और वो करें, बट साथ ही साथ वो यहां का culture appreciate करे तो इस सिलसिले में हम लोग काफी सारे चीजे करने की कोशिश कर रहे हैं, कि यहां पर उनके लिए जो हमारे classical dance form है, यह हमारे folk dances है, हम उनकी workshop कंड़क्ट करें, यहां का जो बिहार का local cuisine है, यह है तो उनके लिए supposing एक food mela हम लोग organize करें, कि यह हमारा cuisine है, यह हमारा dance form है, तो जब इन सारी चीज़ों को introduce करेंगे, तो वो जादा appreciate कर पाएंगे, बिल्कुल, और जिस तरीके से हम बात करते हैं, कि यह जो world है, यह global village बन चुका है, यह हम वसुबदय कुटुमभुकम की बात करते हैं, यह तभी establish हो पाएगा, तभी धरातल पर आपाएगा, जब हम एक देश, दूसरे देश के culture को समझेगा, वहां की संस्कृती को समझने के कोशिश करेगा, और इस दिशा में ICCR जो है बहुत एहम काम कर रहा है, बहुत एहम भूमिका निभा रहा है, बहराल आप हमारी स्टूडियो में आई, और अलग-अलग बुद्दों पर इतनी हमारत से बाहर जाते हैं, किन बातों पर आपको विशेश द्यान देनी के जरूरत है, आप हमारा पता नोट कर लिजी, क्योंकि आपके खतों कहामें बेसबरी से इंतजार रहता है, हमारा पता है, निदेशक, डीडी बिहार, दूरदर्शन केंदर पतना, फ्रेजर रोर पत झाल झाल